Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, इस वीडियो में हम बात करेंगे विद्या संबल योजना का जो आवेदन करेंगे आप लोग, जो फॉर्म है वो उसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपके मांगे गए हैं, क्योंकि कई बच्चे जो हैं ये कमेंट कर रहे हैं, तो हर एक को जवाब देने की बजाय यहाँ पर मैं आपको आवेदन का प्रारूप ही दिखा देती हूँ, जिससे आपको पता लग जाएगा कौन-कौन से जो हैं आप लोग कागज़ तैयार रखोगे। सबसे पहली बात, कोई भी आपका जो डॉक्यूमेंट है उसके आप दो फोटोकॉपी आप करा के रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर आप देखें, सबसे पहले आवेदक का नाम यानी आपका नाम, पिता का नाम, आपके आवेदित विद्यालय का नाम, जहाँ आप अप्लाई करोगे जिस स्कूल के लिए वहाँ ये लिखोगे। आवेदित पद का नाम, किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो ये लिखोगे। उसके बाद फिफ्थ नंबर पर है आवेदन प्रस्तुत करने की तिथि, यानी आपने दो को किया है, तीन या चार नवंबर को किया है, ये डेट आप लिखोगे। तीन दिन है आपके पास, दो, तीन और चार नवंबर। बहुत सोच समझ के आप यहाँ काम करना, क्योंकि यदि आप गलत आप कुछ भी यहाँ कर देते हो, गलत डॉक्यूमेंट यहाँ पर आप लगा देते हो या गलत भर भी देते हो, नाम वगैरह मिस्टेक कर देते हो, तो आप जो है तुरंत रिजेक्ट कर दिए जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर उसके बाद सिक्स नंबर पर आपकी डेट ऑफ बर्थ है। सेवन्थ और एट्थ नंबर पर देखिए आपकी जो क्वालिफिकेशन है, शैक्षणिक योग्यता जिसका पचहत्तर परसेंट मांगा है और प्रशैक्षणिक योग्यता जिसका पच्चीस परसेंट मांगा है, ठीक है। तो देखिए शैक्षणिक योग्यता जिसमें आपके माध्यमिक टेंथ की मार्कशीट, उच्च माध्यमिक ट्वेल्थ की मार्कशीट, स्नातक यानी कि जो जिन्होंने बीएड किया हुआ है, लेवल टू के जो विद्यार्थी हैं यहाँ पर स्नातक की लगाएंगे, अधिस्नातक यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन, एमए किया है, एमएससी किया है, एमकॉम किया है, जो भी आपने किया है तो वो लगाएंगे। इन सब का वर्ष आप भरोगे, परसेंटेज भरोगे, ठीक है। संलग्न वन, संलग्न टू, संलग्न थ्री, इस तरीके से जैसे दिया गया है उसी तरीके से आप इनको जो है लाइन बाय लाइन लगा दोगे, ठीक है। और इनका पचहत्तर परसेंट जो है वो जोड़ा जाएगा। उसके बाद प्रशैक्षणिक योग्यता, आपने बीएड किया है, डीएलएड किया है, बीएसटीसी किया है, जो भी आपने किया है तो वो यहाँ पर लगेगा। फाइव नंबर पर वर्ष और परसेंटेज जो है वो आपकी यहाँ लिखी जाएगी, ठीक है। उसके बाद वैध पात्रता परीक्षा की अगर बात करें, जो आपने अभी reet का एग्ज़ाम दिया है, जो आपका एग्ज़ाम रद्द हो गया था उसकी मार्कशीट नहीं लगानी है आपको। यहाँ पर बिल्कुल लेटेस्ट जो आपका एग्ज़ाम हुआ है reet का, जिसका अभी प्रमाण पत्र नहीं आया है, तो हम क्या करेंगे, तो क्या करना है आपको, ऑनलाइन जो आपकी मार्कशीट आई है तो उसको आप लगाएंगे, ठीक है, क्योंकि सभी के पास यही अवेलेबल है इस वक्त, तो उसी को लगाना है आपको। वर्ष लिखना है आपको, यहाँ प्रतिशत लिखना है कि कितनी परसेंटेज आपकी आई है, ठीक है। उसके बाद देखिए निवास का पता, यानी स्थायी, यानी कि जहाँ पर आपका जो स्थायी, अ, जो एड्रेस है वो लिखना है, और अभी आप वर्तमान में नौकरी जो है वो कहाँ करना चाहते हो वो वाला एड्रेस आप लिख सकते हो। जैसे कि कोई बच्चा जो है हनुमानगढ़ का निवासी है लेकिन जयपुर में जो है वो रह रहा है इस वक्त, तो वर्तमान पता वो जयपुर का लिखेगा, ठीक है।
और जो एक ही जगह पर रह रहा है स्टार्टिंग से और अभी भी यहीं है तो दोनों जगह एक ही पता लिखा जाएगा। मोबाइल नंबर लिखा जाएगा ताकि आपको कोई सूचना अगर देनी है तो आप तक जो है वो पहुंचेगी, इसीलिए वही नंबर यहाँ डालें जहाँ आपको इन्फॉर्मेशन मिले। उसके बाद देखिए सबसे इम्पोर्टेंट बात, जाति वर्ग यानी जाति प्रमाण पत्र के बारे में जो बच्चे पूछ रहे थे, यहाँ आय प्रमाण पत्र का कोई मतलब नहीं है। जाति प्रमाण पत्र यानी आपकी जो है वो कास्ट क्या है उसका जो है सर्टिफिकेट आप लोग यहाँ पर लगाएंगे, ठीक है। और जो है उस हिसाब से ये लोग अपने अकॉर्डिंग जो है वो वरीयता क्रम में आप लोगों को रखेंगे, वो बाद की बात है, लेकिन आप लोगों को जो है जाति वर्ग का प्रमाण पत्र लगाना है। उसके बाद अगर आप विकलांग हैं, भूतपूर्व सैनिक हैं, विधवा, परित्यक्ता हैं, स्पोर्ट्स पर्सन हैं, तो यहाँ नौ नंबर में आपको ये डॉक्यूमेंट संलग्न करना है, ठीक है। मूल निवास प्रमाण पत्र यानी आप rajasthan के मूल निवास हैं तो आप यहाँ लगाएंगे, और जो बच्चे rajasthan के नहीं हैं वो जनरल कैटेगरी के अनुसार जो है उनको गिना जाता है। उसके बाद ट्वेल्व नंबर पर है चरित्र प्रमाण पत्र। यहाँ पर दो राजपत्रित अधिकारियों द्वारा प्रदत्त, यानी यहाँ पर दो लोगों के साइन होंगे। हो, हो सकता है वो फर्स्ट ग्रेड का लेक्चरार हो, ठीक है, second grade का हो टीचर, उससे भी आप करवा सकते हो, डॉक्टर से भी करवा सकते हो, यानी अलग-अलग व्यक्ति होने चाहिए यहाँ पर। और जिस स्कूल में आप अप्लाई करोगे वहाँ के प्रिंसिपल से भी आप लोग करवा सकते हो, ठीक है। तो आवेदन पत्र के साथ संलग्नों की सूची, संलग्न एक से बारह, यानी कि आपके कितने डॉक्यूमेंट हो गए, कम से कम बारह डॉक्यूमेंट हो गए। स्व प्रमाणित छाया प्रतियां, यहाँ पर जो है सेल्फ अटेस्टेड मांगा गया है, ठीक है, सेल्फ अटेस्टेड होने चाहिए। और शपथ पत्र तथा अन्य जो आवेदनकर्ता देना चाहे, और इसके अलावा भी अगर कोई क्वालिफिकेशन है तो वो भी आप लगा सकते हो। शपथ पत्र जो है वो आपको लगाना है, नॉर्मल शपथ पत्र वही जो आप सभी देखते आ रहे हो, आज तक आपने जहाँ पर भी अप्लाई किया है, जहाँ पर शपथ पत्र मांगा गया है, वही वाला जो है फॉर्मेट यहाँ चलेगा, ठीक है। तो ये पूरा जो है मैंने आपको दिखा दिया कौन-कौन से जो है वो आपको डॉक्यूमेंट चाहिए। तो आपको क्या करना है, ओरिजिनल सर्टिफिकेट इनको बिल्कुल इसी तरीके से लगा लेना है जैसे यहाँ दिखाया गया है, संलग्न एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, बारह तक ये आपको इसी तरीके से लगाने हैं। हर डॉक्यूमेंट की दो फोटोकॉपी जो है वो आप करा के रख लें, ठीक है। तो जो भी ज़िले वार जो है कि कितनी वैकेंसी हैं, तो ये बिल्कुल आप लोगों के पास जो है कल तक ये सूचना जो है वो आ जाएगी सभी के सामने। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.